हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए रस माधुरी की रेसिपी लेकर आई हूँ। देखने में बिल्कुल रसमलाई जैसी है, लेकिन ये इससे बिल्कुल अलग है। जो रस माधुरी का स्पंज होता है, इसके अंदर ड्राई फ्रूट स्टफ़ किया जाता है, जबकि रसमलाई अंदर से बिल्कुल प्लेन होती है। और रस माधुरी सफ़ेद रंग में होती है, जबकि रसमलाई थोड़ी सी केसरिया रंग में होती है। और रस माधुरी गोल होती है, जबकि रस मलाई थोड़ी सी फ्लैट होती है। I hope कि ये डिफरेंस आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। और अगर मैं इसके टेस्ट की बात करूँ तो मैं आपको अपने शब्दों में क्या बताऊँ, आप इसको देख के ही आइडिया लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा टेस्टी है। और आज मैं रस माधुरी फटे हुए दूध से बनाने वाली हूँ, यानी आप घर में अगर दूध आपका ख़राब हो गया है तब भी आप ये टेस्टी सी मिठाई बना सकते हैं। और अगर आप इसे ताज़े दूध से बनाना चाहें तो ताज़े दूध से भी बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो रीठे लिए हैं, इसका हम इस तरीके से तोड़ करके बीज निकाल लेंगे। ये रीठे आपको किसी भी किराना शॉप से या पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाता है, लेकिन अगर आपको नहीं मिलता है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने इसके बीज निकाल दिए हैं और इसे इस कटोरी में डालकर और इसके ऊपर एकदम गर्म पानी डालकर इसे 15 मिनट के लिए एक साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने दो लीटर काउ मिल्क लिया है, यानी गाय का दूध लिया है। इसे इस पतीले में डाल देंगे और गैस पर रख देंगे उबलने के लिए। ये दूध मैंने परसों लिया था और कच्चा ही रखा हुआ था, इस वजह से देखिए दूध ख़राब हो गया है। लेकिन अगर आप ताज़े दूध से बना रहे हैं तो आप इस तरीके का सिरका ले लें जो हम चाइनीज़ खाना बनाने में यूज़ करते हैं। एक चौथाई कप सिरके को एक कप पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लें और जब ये दूध उबल जाए उसको दो मिनट के लिए ठंडा होने दीजिए। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके सिरके वाला पानी डालिए और इसे मिक्स करते जाएं तो दूध आपका इसी तरह से बिल्कुल फट जाएगा, जैसे ये मेरा ऑलरेडी फट चुका है। ये देखिए इसमें छेना और पानी बिल्कुल अलग हो चुका है। अब मैं इसे छान लूँगी। यहाँ पर मैंने एक पतीले के ऊपर एक छन्नी रखी है, इसके ऊपर एक कपड़ा रख देंगे और इसे इस तरीके से छान लेंगे। ये हमने सारा छेना इस कपड़े में छान लिया है और अब इस तरह से चारों तरफ से इसे इकट्ठा करते हुए इसका थोड़ा सा पानी जो है एक्सेस वो निकाल लेंगे। और अब मैंने इसी खाली पतीले के ऊपर इसे रख दिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा साफ पानी डाल देंगे ताकि इसमें, अभी तो मैंने खैर सिरका नहीं डाला है, लेकिन अगर आप सिरका डालते हैं तो इस तरह से ऊपर से पानी डालने से उसका जो खट्टापन होता है ना वो निकल जाता है। अच्छे से इस तरीके से निचोड़ते हुए इसका एक्सेस पानी सारा निकाल देंगे। ये देखिए अब मैं इसे प्लेट पर इस तरह से दबा रही हूँ और इसे ऊपर से इस तरीके से दबा देंगे। और इसमें आपको थोड़ा सा अपना आइडिया लगाना पड़ेगा, क्योंकि कई बार होता है कि अगर आप इसमें से ज़्यादा पानी निकाल देंगे तो आपके स्पॉन्ज रसगुल्ले जो हैं वो हार्ड बन जाते हैं। जैसे कई लोग कंप्लेन करते हैं कि उनके रसगुल्ले जब वो बॉयल हो रहे थे तब तो बहुत ज़्यादा फूल गए थे, लेकिन बाद में वो एकदम टाइट हो गए हैं या श्रिंक हो जाते हैं। वो इस वजह से क्योंकि जो छेना होता है वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। और अगर रसगुल्ले की शेप फ्लैट हो गई है या वो अच्छे से स्पॉन्जी नहीं बने हैं, जैसे रसमलाई जैसे फ्लैट हो गए हैं, तो इसका मतलब कि इसमें पानी ज़्यादा रह गया है छेने में। तो ये आपको थोड़ा सा अपने आप आइडिया लगाना पड़ेगा। और ये देखिए मैंने इसमें अच्छे से पानी निचोड़ दिया है और अगर मैं इस तरीके से इसे प्लेट पर मल करके देख रही हूँ तो ये फिंगर्स पर नहीं चिपक रहा है। It means कि हमने इसमें से अच्छे से पानी निकाल दिया है। और अब हम इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे और इसे इस तरह से मैश करेंगे।
ये प्रोसीजर करना बहुत ज़रूरी है। आप इसे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से इसे मलेंगे। मिनिमम 10 मिनट के लिए आप इसे अच्छे से मलें ताकि इसमें जो भी छेने के थोड़े से भी मोटे पार्टिकल्स हैं वो एकदम मैश होके बिल्कुल ये स्मूथ और चिकना हो जाना चाहिए। इस तरीके से हमने इसे मल करके अच्छे से चिकना कर लिया है और अब हम इसे ढक करके इसी कपड़े से ही जिससे हमने छाना था इससे हम ढक करके रख देंगे ताकि छेना हमारा सूखेगा नहीं। और अब हम जल्दी से इसके लिए शुगर सिरप तैयार कर लेते हैं कि जो स्पॉन्ज रसगुल्ले जब उबलते हैं, उबलने के बाद वो अपने साइज से तीन गुना या चार गुना बढ़ जाते हैं। तो आपको एक चौड़ा बर्तन लेना है। इसमें मैंने डेढ़ कप चीनी डाली है और जो चीनी का वेट है वो 300 ग्राम है। तो दो लीटर दूध से जो हमारा छेना तैयार हुआ था वो भी 300 ग्राम है और जितना हमारा छेना होता है उतना ही हमें इसमें चीनी लेनी होती है। यानी यहाँ पर मैंने 300 ग्राम ही चीनी ली है। एक कप में 200 ग्राम चीनी आती है, यहाँ मैंने डेढ़ कप लिया है, it means 300 ग्राम मैंने चीनी ली है। और अब हम इसमें 6 कप यानी डेढ़ लीटर पानी डाल देंगे। अब हम इसे गैस पर रख देंगे हाई फ्लेम पर, इसमें एक उबाल आने की वेट करेंगे। और जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाएगा आप फिलहाल के लिए गैस बंद कर दें। और यहाँ हम वापस अपने छेने पर आ जाते हैं। और ये देखिए इस तरह से मैं इसमें से छोटी सी बॉल बना रही हूँ। तो ये देखिए इसमें जो है ना क्रैक्स बन रहे हैं। It means जो मेरा छेना है उसमें से पानी थोड़ा सा ज़्यादा निकल गया है। तो इसका मतलब अब मुझे इसमें थोड़ा सा नमी चाहिए, तो मैं इसमें आधी छोटी चम्मच इसमें मैं पानी डाल रही हूँ और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे आप आटा मलते हैं और आपको आइडिया हो जाता है कि आटा पतला है या सख्त है, तो इसी तरह से आपको इसमें भी आइडिया हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लगता है, पर मेरी कोशिश ये है कि आप पहली बारी में ही अच्छे से रस माधुरी बना पाएँ। और अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है, इसमें मैंने दो छोटी चम्मच ये पिस्ता का पाउडर डाला है। पिस्ता को मैंने ग्राइंडर जार में पीस लिया था, तो इस तरीके से आपको पाउडर मिल जाता है। और अब छेने में से ही हमने थोड़ा सा छेना लिया है और इसे पिस्ते के साथ इस तरीके से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर काजू बादाम भी डाल सकते हैं, लेकिन आप उन्हें भी पीस कर ही डालें, क्योंकि मोटे पीस डालेंगे ना तो हो सकता है कि रसगुल्ले आपके फट जाएं बॉईल करते समय। और यहाँ मैंने छेने को इस बड़ी थाली में ले लिया है, उसे इस तरीके से अच्छे से रोल कर लेंगे ताकि हम इसमें से छोटे-छोटे से पोर्शन निकाल पाएँ। यहाँ पर मैंने तेरह बॉल्स बनाई हैं और एक बॉल का वेट 20 ग्राम है। और ये जो पिस्ता वाला मिक्सचर है इसमें भी मैं थोड़ा सा केसर डाल रही हूँ। केसर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये जो हमारा पिस्ते का मिक्सचर है इसे भी हम तेरह भागों में बांट लेंगे, यानी छोटी-छोटी सी इसकी बॉल्स बना लेंगे। और अब ये रसगुल्लों को यानी छेने वाले जो पोर्शन है इसको हम रफली गोल शेप देंगे। अभी आपको इसे बहुत फाइन शेप देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाद में भी हम इसे फाइन शेप देने वाले हैं। और ये जो पिस्ते वाला मिक्सचर है इसकी भी हम छोटी-छोटी सी बॉल्स बना लेंगे इस तरीके से। अब ये छेने की बॉल लेंगे, इसे हाथ के बीच रोल करते हुए इस तरह पहले गोल करेंगे, फिर बीच में फिंगर से इस तरह से हल्का सा प्रेस करेंगे, यानी कैविटी बनाएंगे। और अब इसमें ये पिस्ते वाली बॉल रख देंगे और चारों तरफ से उठाते हुए इस तरीके से बंद कर देंगे।
और इसे बिल्कुल फाइन शेप देंगे। इस पर हम इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने देंगे। ये देखिए, मैंने इसे एकदम चिकना कर लिया है और इसी तरह से आपको सभी बॉल्स को स्टफ़ करना है पिस्ते की बॉल्स के साथ। और हमारा छेने का मिक्सचर है, ये बिल्कुल परफेक्ट है, ना तो इस टाइम बहुत ज़्यादा पतला है और ना बहुत ज़्यादा टाइट है। ये देखिए, मैंने सभी बॉल्स को स्टफ़ कर लिया है और अब हम इन्हें कवर करके रख देंगे। और इधर जो हमने शुगर सिरप बनने रखा था उसे हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था क्योंकि मुझे रसगुल्ले बनाने थे। वापस हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे एक उबाल आने की वेट करेंगे। और देखिए, जैसे ही इसमें एक उबाल आ चुका है, यहाँ मैं इसमें दो चम्मच रीठे का पानी डाल रही हूँ। सिर्फ दो चम्मच ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ये जो पानी होता है ये कड़वा होता है। अगर आप रीठे का पानी नहीं डालना चाहते तो भी कोई बात नहीं, आप यहाँ पर इसे स्किप कर सकते हैं। आप सिर्फ नॉर्मली रसगुल्ले डाल दें उबलते हुए, तेज़ उबलते हुई चाशनी में, और फिर उसे ढक दें। हाई फ्लेम पर ही 10 मिनट के लिए आप इसे उबलने देंगे तो आपके रसगुल्ले बहुत ही बढ़िया बनते हैं। और ये देखिए, मैंने इसे ढक दिया है और आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारी झाग बन गई है। और अब हम इसमें एक एक करके रसगुल्ला डालेंगे। हम एक एक करके इसलिए डालते हैं ताकि हम नहीं चाहते कि इस पानी का टेम्परेचर डाउन हो। पानी जो है लगातार हाई फ्लेम पर उबलते रहना चाहिए, यानी शुगर सिरप अच्छे से उबलते रहना चाहिए। अब मैंने इसे ढक दिया है और ढककर हम इसे पूरे 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर उबलने देंगे। फ्लेम बिल्कुल भी लो नहीं करेंगे, ना ही हम इसे खोल कर चेक करेंगे। और ये देखिए, पूरे 10 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारे रसगुल्ले अपने साइज़ से 3 से 4 गुना तक बढ़ चुके हैं। बिल्कुल भी इसमें स्पेस नहीं है और आप डिफरेंस देख सकते हैं जब हमने डाले थे और अब का साइज़ आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। लेकिन अभी भी ये काफ़ी सॉफ्ट हैं तो हम इन्हें ज़्यादा छेड़ेंगे नहीं। ऊपर से बस हल्का सा हम करछी से इस तरीके से चला लेंगे ताकि ये ऊपर नीचे हो जाएंगे तो अच्छे से सब तरफ से पक जाएंगे। और अब हम इसे ढक करके फिर से 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही पका रहे हैं। 5 मिनट बाद हमने फिर से ढक्कन खोला है, एक बार इस तरीके से चला लेंगे और फिर से हम इसे ढक देंगे। और फिर से मैंने इसे 5 मिनट के लिए पकाया है और ये देखिए इस टाइम ये अच्छे से पक चुके हैं। इसकी पहचान ये है कि अब ये चाशनी के अंदर 80% जा चुके हैं। पहले ये चाशनी के ऊपर फ्लोट कर रहे थे, अब चाशनी के अंदर जा चुके हैं। It means ये रसगुल्ले अच्छे से पक चुके हैं और ठंडा होंगे जैसे भी तो ये धीरे-धीरे और नीचे चले जाएंगे। टोटल 20 मिनट मैंने इसे हाई फ्लेम पर पका लिया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे। गैस से नीचे उतारने के बाद हम इसको इस तरह से नेट से ढक देंगे, यानी जाली से ढक देंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडे हो जाएंगे। और जब तक हमारे ये रसगुल्ले ठंडे हो रहे हैं तब हम इसके लिए जल्दी से दूध गाढ़ा कर लेंगे। यहाँ मैंने एक पैन में थोड़ा सा पानी डाला है, बस 1 से 2 चम्मच। और अब इसमें मैं 1 लीटर फुल क्रीम दूध डाल रही हूँ। यहाँ मैं बफेलो मिल्क यूज़ कर रही हूँ क्योंकि बफेलो मिल्क जल्दी गाढ़ा होता है और साथ ही काफ़ी क्रीमी भी होता है। तो बस गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे बीच-बीच में इस तरीके से लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए हमारे स्पंज रसगुल्ले भी एकदम ठंडे हो चुके हैं और ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितने ज़्यादा स्पॉन्जी बने हैं और कितने परफेक्ट बने हैं। अगर मैं इस तरीके से इसे प्रेस करती हूँ और इसे वापस रखती हूँ तो वापस ये बाउंस होकर अपनी शेप ले रहा है। It means ये बिल्कुल परफेक्ट बने हैं।
और अब मैं इसको आपको काट के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, इसके अंदर की आप जाली देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही टेस्टी सॉफ्ट और स्पॉन्जी रसगुल्ले बने हैं। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं या फिर हम इसे आगे इसकी रस माधुरी बनाने वाले हैं। और इधर देखिए, दूध भी हमारा काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से आधा रह चुका है। अब मैं इसमें यहाँ पर तीन चम्मच चीनी डाल रही हूँ। चीनी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि जो रसगुल्ले हैं वो भी ऑलरेडी मीठे हैं। और साथ ही इसमें एक चम्मच कटे हुए बादाम डाल देंगे, एक चम्मच कटे हुए काजू डालेंगे और थोड़ा सा पिस्ता डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा जो मिक्सचर है काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, तो बस बहुत ज़्यादा हम इसे गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि जो रसगुल्ले होते हैं उन्हें भी अच्छे से इन्हें एब्जॉर्ब करना होता है। और अब ये देखिए थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो मैं इसमें यहाँ पर आधी छोटी चम्मच केवड़ा जल यानी केवड़ा वाटर डाल रही हूँ और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो हमारे रसगुल्ले हैं इसे हमने यहाँ पर इस बोल में डाल दिया है और इसके ऊपर हम ये गाढ़ा किया हुआ दूध डाल देंगे और इसे थोड़ा से कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर देंगे और हम इसे फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से एकदम ठंडे हो जाएंगे। और जब मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है, अब मैं इन्हें ठंडा ठंडा सर्व करूंगी और मैं इसको थोड़े से कटे हुए पिस्ता और साथ ही चांदी के वर्क से गार्निश कर रही हूँ। और लीजिए, हमारी रस माधुरी बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत लाजवाब बनी है। तो फ्रेंड्स, आप इस दिवाली पर या भाई दूज पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी पूरी फैमिली को बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ये बिल्कुल फ्री है।